अप्टुम्पक्टो येलो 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 देखो मैंने जाइकल बेगे देखो क्या गैजिट लगाया है ये शिवार ये है अच्छा ठीक है लडू सिंग जी अच्छा ठीक है लडू सिंग जी ओके फ्रेंड्स लडू सिंग जी अपने बच्पन के दोस्त के साथ आ रहे हैं उन्हें इंप्रेस करना है क्या क्या बताओ इमर्ती से मेरे बिना तो इस शेहर में एक पत्ता भी नहीं हिलता बड़ा मान सम्मान है मेरा यहां मेरा तो बस नाम ही सुनकर क्रिमिनल का अपने लगते हैं अरे वा लडू बच्चे तुम्हें इदरी इज़त देते हैं और क्या लडू सिंग को क्या समझा है अंकल लडू सिंग जी की वज़ह से ही तो इस शहर में अमन और चैन है इसे लिए तो हम लडू सिंग जी की इतनी इस्ट करते हैं बच्चो बच्चो जलता हूं शीवा यह लड़ू सिंग ची उन्हें इतना इंप्रेस क्यों कर रहे हैं और उनके बच्पन के दोस्तें उनसे मिल आये हैं उन्हें इंप्रेस करना चाहरे हैं करने दोना हमें से क्या है मैं पांच मिनिट में आया क्या हुआ तुम्हें कहा था पिटाई के लिए तीन-चार नकली घुन्डे भेजना मेरे पास जिससे मैं मार मार के अपने दोस्त को इंप्रेस करूं आले डू सिंधी वो आने वाले हैं बात पूँ गई है ओके ओके ठीक है पेडा राम बाइड जो कुछ है हमारे हवाले कर दो तंका का तंका पूरी दुनिया में बच्ता है पेडा राम के भेजे हुए गुंडे आ गए अब इन्हें थो थो के इमर्ती सिंग को इंप्रेस करता हूँ और तुम मेरे सामने यहां लूट मार कर रहे हो है अब तुम लोगों को में नहीं छोड़ूंगा है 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 लट्डू सिंगी सोरी गाड़ी पंक्चर हो गई तो थोड़ा लेट हो गए अरे यहां मेरे पूरी बॉड़ी पंक्चर हो रहे है तुम्हें अपनी गाड़ी की पड़ी है अरे यह क्या लट्डू सिंग जी की पिटाई थीक है शीवा अरे लट्डू यह क्या हो रहा है तुम पिट रहे हो तुम दो गुंडों को पीटते हो तुम दो गुंडों को अरे यह पीटेंगे गुंडों को हां अरे अंकल लट्डू सिंग जी सबके सामने मार पीट नहीं करते आप लोगों में अगर हिम्मत है तो इनको उस गोड़ाओन में ले जाकर पिटाई कीजिए फिर देखीगा लट्डू सिंग जी आप सबका क्या हाल करते है अच्छा य यह बात है यह हमारी पिटाई करेंगे चलो भाई फिर अंदर और और क्यों पिटवार ही हो मुझे यहां तो कोई बच्या भी लेगा वहां गोडाओन में कौर बचाएगा अच्छा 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 इतना पिटने के बाद अब डांस क्यों कर रहे हो क्योंकि अब तुम्हारी बारी है बुंडिया मौवाली कहीं के मैं साइड में आराम से खड़े हो जाता हूँ जब पूरी तरह पिट जाना तो बताना ओके जाओ जाओ पिटने बच्छे यहां क्या कर रहे हूँ चलो बाहर जाकर खेलो यहां इनकी पिटाई होने वाली है बच्छा नहीं कहना अंकल शिवा शिवा नाम है मेरा क्या लट्टू सिंग मारा यहां और फाइट करेगा बोल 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 करेगा चल अंदर बताना हूँ जरू है क्यों और पिटना है बोल बोल पेट नहीं भड़ा चलो अंदर करता हूँ तेरी धुलाई चलो और कोई बचा है किया बोलो और किसी को पिटना है तो आजाओ लट्टू तूने तो कमाल कर दिया क्या फाइट की है पर तू बाहर क्यों पिट रहा था अरे यार सड़क पर मुझे मार पिट करने अच्छा नहीं लगता वैसे मैं ज्यादा शो आफ नहीं करता ना आपके रहते ही तो इस शेहर में शांती है या पिटाई किये गुंडों की वाँ ओके बच्चों थैंक्यू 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 वेरी मच्छ खुश रहो पढ़ाई करो है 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 एक बच्चा हमें पीट रहा था और चले पे नमक लट्टू सिंग लगा रहा था ही लो बन रहा था जाओ उसके दोस्त को पकड़ के लाओ लट्टू सिंग को अपनी उंगली के इशारे पे न चाओंगा अनलीजे सार हेलो लट्डू सिंग सारे शेर के जितने भी जूलरी शॉप है उसका सारा माल चोरी करके जहां बोलू वहां पहुंचा देना है मैं बताओंगा कहा आना है है मैं फेमस पुलिस इंस्पेक्टर लट्डू सिंग हूँ मैं करूंगा चोरी है मैं तो मत करो फिर तुम्हारा वो दोस्त वो अब हमारी गिरफ्त में है उसे बचाना है तो यह चोरी तो तुम्हें करने ही पड़ेगी वरना तुम्हारा यह बच्पन का दोस्त बचाओ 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 मेरे दोस्त को कुछ मत करना प्लीज अलो शीवा जल्दी आओ जल्दी आओ प्लीज लेटू सिंग जी आप एक बैग लेकर आजाए मैं आपका पीछा करके वहां आजाओंगा फेरा में मर्ती अंकल को बचा लेंगे को के शिवा थैंक यू अभी करता हूं आओ लेटू सिंग क्या हुआ जी मैं चोरी कमाल लेकर आ रहा हूं लडडू सिंग जूट मत बोलो तुमने कहीं चोरी की ही नहीं मेरा आदमी तुम पर नज़र रखे हुए है जाओ जूलरी शॉप लूटो फेराना तोबारा ये नकली बैग लेकर आए तो तुम्हारा दोस्त कया सेट दो घंटे के लिए शॉप में चोरी कर रहा हूं फिर सब वापस कर दूगा क्या खबरदार लड्डू सिंग जी चोरी की तो मगर आत्मू चोरी करोगे प्लीज प्लीज सेट जी समझा करो अपने दोस्त को बचाने के लिए कर रहा हूं बस तो घंटे की तो बात है अभी देदो डाल दो सब जेवर बैंक के अदर खबरदार लड्डू सिंग जो मेरे जेवरों को हाथ लगाया अरे रिक्वेस्ट कर रहा हूं ना दोस्त को बचाना है इतना क्यों नहीं समझते अब सब माल बैग में डालो डालो अरे यह क्या हो रहा है पुली सिंग्टर ही चोरी कर रहा है अरे अब किसको पॉन करूँ हुँ आपक अरे औरे रच कर रेड्ни8 तरश्ड़ में पॉन कर रेड्यों हुँछ thou अmed ओड्यों है ठग्यों है अर्फयर वपो netaj conclus ten रखब decide to postman Shapiro आहा है अर टेर बबड़ में में हुझ toist the camera कर दो एक आपए अपर पर जायोंगे तो वह देखनेंगे उम उपर से जाएंगे अगे रड़ी अगे रड़ी अगे शीवा, स्काई तो बिल्कुल क्लियर है, वो लोग तो हमें नीचे से देख सकते हैं डोन्ट परी वेवा, मैं अभी इसका उपाई निकालता हूँ अरे ये क्या है अरे ये तो वही बच्चे हैं, ये कहां से आ गए अरे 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 शीवा, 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 शीवा आगे लड्डू स rubbish, थोना लाए हो सोना लाया हूँ, अब मेरे दोस्तको छोड़ दो हाँ, अब कोई नहीं बचे गा इमर्थी करना मत मैं आगया हूँ लड़ो सिंग तुम आ गए देखो इन लोगों ने मुझे यहां बांध रखा है इमर्थी मेरे दोस्त अभी देखना में एक एक का क्या हाल करता हूँ देखना है बच्चे तुम यहां भी आगए बच्चा नहीं कहना अंकल देखा मेरे दोस्त से पंगा लोगे तो ऐसे ही पिटोगे अरे ओ भाई तुम्हारे दोस्त से नहीं पिट रहा हूँ मैं मेरा दोस्त ही तो पीट रहा है तुम्हें क्या वो तुम्हारा दोस्त है हां मेरे बच्चपन का दोस्त है मेरे साथ ही तो पड़ा लिखा है हां हां हमने साथ में भी यह किया है यह नहीं हो सकता सच में वो तुम्हारा दोस्त है अरे साथ खेले हैं कबट्डी फुटबॉल खेला है तुम कबट्डी खेलते थे उसके साथ यह यह कैसे हो सकता है कितनी उम्र है तुम्हारी 35 साल सुनो इसकी उम्र 35 साल है बच्पन में उसके साथ कबट्डी खेलता था वो दो डालो उसको बच्चा नहीं है वो और कितना पिटोगे मेरे दोस्त है यार यह कैसे हो सकता है चलो फिर से देखता हूँ चलो प्प्ट्वखता है वो व्प्ट्वबस मेरे कर दोक्राब आप कर्सकते है आजाओ बताता हूं आजाओ एक एक करके आजाओ वह शाब बाज लड्डू छोड़ना नहीं गुड़ों को आजाओ जुड़ों को एक कर दो आजाओ और को है एक आजाओ बताता हूं आजाओ आजाओ इमर्ती आजाओ सब को ठीक आने लगा दिया वाह लटू सिंग तुम तो बड़े बहादर हो सब को अंधा कर दिया लटू सिंग तुम बहुत बहादर हो कैसे मारा तुमने इतने आदमियों को पूछो यार मत पूछो पता यार पता कैसे मारा तुमने इतनी अच्छी फाइट कहां से सीखी कुंफु करते हो या कराटे मत पूछ यार वर्ना मैं बता दूँगा मत पूछ क्या बता दोगे यह फाइट सब शिवा ने की है मैंने नहीं इस शहर में आमन शांती सब शिवा की वज़े से ही है मैं तो सिर्फ फाइट की एक्टिंग ही कर रहा था दोस्त मैं तो तुम्हें इंप्रेस करना चाहता था लड्डू सिंग जी आपने ये साबित कर दिया कि आप एक इमानदार और अच्छे आदमी है इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है शिवा ठीक कह रहा है लड्डू सिंग मैं बहुत खुश हूं तुम सबसे मिलके हुआ हुआ है